हेलो एंड welcome दोस्तों, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं हिमालया हर्बल की एक और दवा बोनिसान के बारे में बताने जा रहा हूं। बोनिसान बच्चों के लिए एक बेहतरीन टॉनिक है जो कई बीमारियों से बचाते हुए बच्चों को हेल्दी बनाता है। बोनिसान ड्रॉप्स और लिक्विड दो तरह का आता है जो नवजात शिशु से लेकर बड़े बच्चों तक में इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों के पेट दर्द, पेट में ऐंठन, पेट में गैस बनना, भूख की कमी, अपच, कब्ज, अफारा इत्यादि को दूर करता है। बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। नवजात शिशु जो अक्सर पेट दर्द, गैस और ऐंठन की वजह से रोते हैं, उनके लिए बोनिसान ड्रॉप्स बहुत ही कारगर है। पेट की गैस को बाहर निकालता है और पाचन शक्ति को ठीक कर स्वास्थ्य सुधारता है। लीवर के फंक्शन को सही करता है और एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है जिससे रोगों से बचाव होता है और बच्चों को खुश रहने में मदद करता है। बोनिसान का डोज और इस्तेमाल करने का तरीका। एक महीने तक के नवजात शिशु को पाँच से दस ड्रॉप दिन में तीन बार बोनिसान ड्रॉप्स देना चाहिए। एक से छः महीने के बच्चे को दस से बीस बूंद तक तीन बार। एक से तीन साल तक के बच्चों को बोनिसान लिक्विड देना चाहिए, आधा से एक चम्मच तक तीन बार। बोनिसान का इस्तेमाल ऐसे भी किया जा सकता है जनरल टॉनिक के रूप में। अगर बच्चों को ऐसे भी सुबह शाम इसे दिया जाए तो यह बच्चों के स्वास्थ्य को ठीक रखता है और बीमार होने से बचाता है। बोनिसान बच्चों के लिए स्वास्थ्य पूरक की तरह काम करने वाला बेहतरीन टॉनिक है। हर मौसम में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, पूरी तरह सुरक्षित आयुर्वेदिक औषधि है। इसका इस्तेमाल कई दशकों से किया जा रहा है। हमारे देश की स्वदेशी औषधि है, किसी भी विदेशी टॉनिक से बढ़िया। अगर आप अपने बच्चे को हेल्दी देखना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह से। इसी तरह की दूसरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई जानकारियों की अपडेट पाने और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले जानने के लिए।
आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। आज की जानकारी को पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए link पर क्लिक कीजिए। आज की जानकारी के बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए। आपके सवालों का, राय और सुझाव का स्वागत है। आज के लिए इतना ही। आपकी स्वास्थ्य कामना के साथ इजाज़त चाहूँगा। धन्यवाद।